या आपको भी हिप्पी एप पर OTP रिसीव नहीं हो रहा, हिप्पी एप पर OTP नहीं आ रही है, कैसे आप इस प्रॉब्लेम को ठीक करेंगे, वह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, इस वीडियो को पुरा अर्ण तक जरूर देखी, हिप्पी एप में OTP रिसीव ना हो जाने की इशू या फिर प्रॉब्लेम कापी सार लोगों को है तो लाश्ट तक इस वीडियो को देखे और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ली हिप्पे एप को और टिपी ना आने के लिए अगर आपको यह प्रॉब्लेम है तो आपको सबसे पहले अपने अंदर या फिर आप अपने हिप्पे एप के उपर कुछ इस प्रकार से लॉंग टैप करके रखे और उसके बाद एफ इंफो में चाहिए या फिर सेटिंग से भी आप डैरेक्ली एप्स में जाकर एफ इंफो खोलेंगे उसके बाद आपको जाना है स्टोरेज के ऑप्शन पर और इसके बाद हमें clear data और clear catch इसका कर देना है अब इसके बाद आपको जो है वापते से अपने आपको खोलना है उसके बाद आपको अपनी number डालनी है नंबर वही डालनी है जो कि आपके खुद के phone में है और उस phone number पर message receive होनी की facility available होनी चाहिए बस इतना काम करना है और उसके बाद आपको message send कर देनी है अब यहाँ पर आपको hippie के द्वारा message successfully भेजी जाएगी यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी वो मेरे आप लोगों को चांद करी समझ में आ रही होगे अगर फिर भी problem है hippie app के अंदर OTP नहीं आ रही तो आप क्या कीजिए hippie app को uninstall क और उसके बाद फिर से play store में जाकर एक और बार आप hippie app को install कीजिए आगेन आपको यह process करना है उससे पहले अपने phone को restart करना ना भूले phone को बंद करके चालो कीजिए जिससे की problem आपकी जरूर ठीक हो जाएगी